Hello everyone, key2blogging में आप सभी का स्वागत है। और इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Header Menu पे एक सोशल आइकन्स कैसे लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो Header Menu है यहाँ पे कोई भी सोशल आइकन्स नहीं है। और आप जानते हैं कि GeneratePress में कोई भी फैसिलिटी नहीं है सोशल आइकन ऐड करने के लिए Header Menu पे। तो इसके लिए आपको GeneratePress का प्रीमियम वर्जन लेना पड़ेगा, फ्री वर्जन में ये पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे हम GeneratePress का जो एलिमेंट्स फीचर है वो उसका इस्तेमाल करके सोशल आइकन्स लगाएंगे Header Menu पे। तो चलिए डैशबोर्ड पे लॉगिन करते हैं एंड यहाँ पे मैं प्लगइन्स पे जाऊँगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने GeneratePress का प्रीमियम वर्जन इंस्टॉल कर दिया है। और यहाँ पे GeneratePress पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक एलिमेंट्स फीचर, तो आपको इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। उसके बाद आप एलिमेंट्स टैब पे जा सकते हैं एंड यहाँ पे आपको एक नया एलिमेंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ ब्लॉक, उसके बाद मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा और मैं लिख दूँगा जैसे मेन्यू सोशल आइकन इस तरह से। एंड उसके बाद आपको अपना जो सोशल आइकन्स ऐड करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश क्लिक करके बटन सर्च करूँगा एंड यहाँ पे हम सोशल बटन्स लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, आइकन्स पे जाऊँगा और सोशल पे क्लिक करके यहाँ पे मैं फेसबुक सिलेक्ट कर दूंगा और यहाँ पे मैं रिमूव टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। तो आप देख सकते हैं जो फेसबुक बटन है वो ऐड हो गया है। एंड यहाँ पे आप उसका बॉर्डर रेडियस एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थर्टी पिक्सल लगा देता हूँ या फिफ्टी पिक्सल लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो बॉर्डर है रेडियस है वो ऐड हो गया है, या आप इसको ऐसे ही रहने दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको जीरो कर दूंगा तो ये एक स्क्वायर पैटर्न पे आ जाएगा। एंड उसके बाद आप उसका जो स्पेसिंग है वो भी एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे टॉप स्पेसिंग फिफ्टीन पिक्सल है, आप इसको टेन पिक्सल कर सकते हैं, जिससे कि वो जो बटन है थोड़ा छोटा दिखे। एंड यहाँ पे आप फिफ्टीन कर सकते हैं इस तरह से। एंड आप देख सकते हैं वो बटन ऐड हो गया है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे उसका लिंक डाल दूंगा फेसबुक का। एंड उसके बाद मैं क्या करूँगा, उसको डुप्लीकेट करूँगा। एंड यहाँ पे मैं एक बार इसको डिलीट कर देता हूँ। उसको पहले एक कंटेनर में ऐड कर दूंगा, जिससे कि ये जो आइकन्स है ना वो कंटेनर पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, फेसबुक पे क्लिक करके उसके बाद इसको डुप्लीकेट करूँगा। एंड ये जो फास्ट वाला बटन है ना उसका राइट मार्जिन लगाऊंगा टेन पिक्सल का। तो आप देख सकते हैं जो बटन के बीच में स्पेसिंग आ गया है। तो अभी मैं सेकंड बटन पे क्लिक करके इसका जो आइकन है मैं चेंज कर दूंगा Twitter पे। एंड उसके बाद मैं फिर से डुप्लीकेट करूंगा और यहाँ पे जो राइट मार्जिन है हम इसको फिर से टेन कर देंगे और सेकंड वाला बटन पे भी मार्जिन टेन कर देते हैं। उसके बाद इसका जो बटन का जो आइकन है मैं इसको चेंज कर देता हूँ। आप देख सकते हैं तीन बटन्स ऐड हो गया है। अभी हम ये आइकन्स को अपने Header Menu पे लगाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एलिमेंट्स टाइप को तो हुक रखना पड़ेगा। एंड आप यहाँ पे जो हुक का लोकेशन है ना यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, after mobile menu button, after navigation.
आफ्टर प्राइमरी मेन्यू, तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो लोकेशन है ना उसको एंटायर साइट पे सिलेक्ट कर देंगे। अगर आपको कुछ पेजेस पे इसको एक्सक्लूड करना है तो आप उस पेजेस को भी एक्सक्लूड कर सकते हैं। तो मैं इसको पब्लिश करता हूँ एंड उसके बाद हम जाते हैं होम पेज पे और चेक करते हैं कि ये सही से दिख रहा है या नहीं। एंड आप देख सकते हैं जो बटन है वो सही से दिख रहा है, बट यहाँ पे हमको लेफ्ट में कुछ मार्जिन लगाना पड़ेगा, तो हम इसको भी कर सकते हैं। तो हम उसको जाएंगे मेन्यू Social Icons पे एंड यहाँ पे जो फास्ट बटन है ना उसके लेफ्ट में एक टेन पिक्सल का मार्जिन लगा देंगे और जो राइट का मार्जिन था हम इसको थोड़ा छोटा करेंगे, तो मैं यहाँ पे फाइव पिक्सल कर देता हूँ और सेकंड बटन का भी राइट मार्जिन को फाइव पिक्सल कर देता हूँ, जिससे कि वो स्पेसिंग जो है ना वो घट जाएगा। उसके बाद मैं इसको अपडेट करता हूँ एंड यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ एंड आप देख सकते हैं जो बटन्स है ना वो ऐड हो गए। तो इस तरह से आप अपना जो Social Icons को डिज़ाइन कर सकते हैं और अपने Header Menu पे लगा सकते हैं, वो भी GeneratePress theme में। तो इसके लिए आपको GeneratePress का प्रीमियम वर्जन लेना पड़ेगा और वहाँ पे एलिमेंट्स हुक को एनाबल करना पड़ेगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट है इसके बारे में तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड और भी इस तरह का video देखने के लिए चैनल को Subscribe कीजिएगा एंड video अच्छा लगा तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले video में। Bye bye.